नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं Anjikhad Bridge, जो कि USBRL project यानी Udhampur Srinagar Baramulla rail link project, जो कि जम्मू कश्मीर का एक प्रोजेक्ट है, जो कि नेशनल प्रोजेक्ट है, इस पर हमने बहुत सारे वीडियो बना के आपको स्टेटस बताए हुए हैं। जो उधमपुर से कटरा जो रेलवे ट्रैक बन, बन चुका है, ऑलरेडी ऑपरेशनल है, ये इसी प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है। और आगे आप बढ़ेंगे तो बनिहाल से श्रीनगर का जो रेलवे ट्रैक है, ये भी इसी प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है। बचा बीच में बनिहाल से कटरा जो कि 111 किलोमीटर है, इसमें वर्क इन प्रोग्रेस है, कई सारे सेगमेंट हैं, बहुत सारे सेगमेंट अपने लास्ट स्टेज में पहुंच चुके हैं। ठीक है, तो अभी कुछ दिन पहले आपने न्यूज़ में सुना होगा Anjikhad Bridge, और कुछ दिन पहले आपने जो है चिनाब ब्रिज का नाम सुना होगा। चिनाब ब्रिज जो कि वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट ब्रिज है। ठीक है, तो वो ये सब ब्रिज जो है इसी प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है। आज हम इस जो Anjikhad Bridge है इसका थोड़ा सा स्टेटस आपको बताएंगे। आपको दिख रहा होगा, ठीक है, कि ये केबल ब्रिज है और ये इंडिया का पहला केबल वाला रेलवे ब्रिज है। ठीक है, हाईवे में बना हुआ है लेकिन रेलवे में पहला है और इसकी हाइट बहुत ज़्यादा है। ठीक है, 96 केबल लगे हुए हैं टोटल इसमें। ठीक है, टोटल केबल की जो वेट है वो 848 और जो लेंथ है 653 किलोमीटर है। आपको बहुत आश्चर्य होगा कि जितने केबल लगे हैं सबको अगर जोड़ा जाएगा तो ये 653 किलोमीटर है। इसमें सबसे छोटे केबल का जो लेंथ है वो 82 मीटर है और जो सबसे बड़े केबल का लेंथ है वो जो है 295 मीटर है। ठीक है, ये जो ये केबल है इसमें कई पतले पतले मतलब जो है स्ट्रैंड हैं या पतले पतले आप वायर समझ लो, उससे मिलके बना हुआ है। ठीक है, कोई 31 है किसी में, किसी में 37, किसी में 48 स्ट्रैंड मिलके ये बने हुए हैं। ठीक है, जो इस विड्थ ब्रिज का जो विड्थ है वो 15 मीटर है। ठीक है, और इस ब्रिज की जो हाइट है वो अंजी रिवर, चूँकि अंजी रिवर पे बना है उसी पे इसका नाम भी पड़ गया अंजी ब्रिज। अंजी रिवर के बॉटम से कॉलम का जो टॉप है उसकी जो पूरी हाइट है ये 331 मीटर है। चूँकि हाइट बहुत ज़्यादा है इसलिए इसको दो सौ छियासठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अगर हवा इस पर लगेगी तो इस ब्रिज का कुछ नहीं बिगड़ेगा। इसको हैवी अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बनाया गया है। ठीक है, हैवी विंड प्रोटेक्ट बनाया गया है। ठीक है, 40 केजी का अगर एक्सप्लोसिव इस पर फटता है तो इस ब्रिज का कुछ नहीं होने वाला है। ठीक है, 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से इस पर ट्रेन चलने वाली है। ठीक है, इतने सारे खासियत है इसमें। ये रेड कलर का आपको जो आगे दिख रहा है यही लॉन्चर है, इसको डेरिक बोला जाता है। और ये जो आपको एल्युमिनियम कलर का दिख रहा है, ठीक है, ये लॉन्चिंग जो हुआ था इसका, ठीक है, वो आपका इस ऐसे डायरेक्शन में हुआ था।
और 10 मीटर का इसका एक सेगमेंट है, उसको बारी बारी से पीछे से लॉन्च करते हुए आ रहे हैं। इसका लॉन्चिंग भी बहुत अनोखे तरीके से हुआ था और बहुत टेक्निकल लॉन्चिंग हुई थी, ठीक है। चूँकि इस ब्रिज पे काम करने के लिए सिर्फ एक तरफ से जगह था, दूसरे एंड पे जगह नहीं था, इसलिए एक तरफ से लॉन्च करते हुए धीरे धीरे गए हुए हैं, ठीक है। थोड़ा सा आपको इस वीडियो में लॉन्चिंग दिख रहा होगा, ये सारा काम ऑलरेडी हो चुका है। अभी आगे मैं जस्ट आपको ये बताने वाला हूँ आज के डेट में इस ब्रिज का क्या स्टेटस है, ठीक है। और इस ब्रिज का जो स्पैन है वो ठीक है 290 मीटर का स्पैन है। अगर ओवरऑल ले लिया जाए इसका जो सेंट्रल एम्बैंकमेंट है, वायडक्ट है, ये सब सारा जोड़ दिया जाए तो 473 मीटर के अप्रॉक्स इसका टोटल जो है लेंथ हो जाएगा। लेकिन मेन ब्रिज अगर बोला जाए, मेन स्पैन जो है, जो ब्रिज का है, वो 290 मीटर है, ठीक है। टोटल होगा आपका जो है, जो इसका सेंट्रल एम्बैंकमेंट है और वायडक्ट है, सारे जोड़ के जो है 473 मीटर होता है, ठीक है। और इस तरह का ब्रिज इसलिए डिज़ाइन किया गया है, चिनाब ब्रिज जैसा भी ब्रिज यहाँ पे पहले ऑलरेडी प्रपोज प्रपोजल में था, लेकिन चिनाब जैसा ब्रिज इसलिए नहीं बन पाया कि उसके लिए दोनों तरफ से, दोनों एंड से हमें जगह चाहिए था सफिशिएंट, ताकि हमारा जो मशीनरी वगैरह मूव कर पाए। लेकिन इस लोकेशन में क्या था कि सिर्फ एक जगह तरफ जो है हमारे पास स्पेस अवेलेबल था और दूसरे तरफ जो स्पेस था वो काफ़ी वर्टिकल वहाँ पे हिली एरिया थी, इसलिए वहाँ पे स्पेस नहीं बनाया जा सका और इस तरह का ब्रिज का निर्माण डिजाइन किया गया, ठीक है। और इसके जो केबल वगैरह हैं ये सब फॉरेन से डिज़ाइन किए गए हैं, फॉरेन से आए हुए हैं, ठीक है। और अभी जो इस ब्रिज का कंडीशन है वो ये है कि डेक स्लैब की कास्टिंग चल रही है। आपको वीडियो में दिख रहा होगा कि ये जो आपको दिख रहा है ये बहुत सारे डेक स्लैब ऑलरेडी कास्ट हो चुके हैं। लास्ट पैच का डेक स्लैब कास्टिंग बहुत ही जल्द होने वाला है। ये मान के चलो कि इसी वीक में अप्रॉक्सीमेटली उसका जो है कंक्रीट हो जाएगा, ठीक है। अभी उसमें रेनफोर्समेंट वगैरह का काम चल रहा है। इसमें जो रेनफोर्समेंट का भी काम हुआ है वो रेनफोर्समेंट कई लेयर में उसमें सरिया पड़ा हुआ है, ठीक है। बहुत सारे लेयर में सरिया इसमें पड़ा हुआ है। अब आपको एक दूर से पूरा व्यू जो इसका व्यू दिख रहा है, ठीक है। बीच में एक पायलान, एक खंबा है जो वाई शेप का है, इसके अंदर ये हालो है, इसके अंदर जो है लिफ्ट भी लगेंगे, क्योंकि ऊपर चढ़ने के लिए इसमें व्यवस्था होना चाहिए, अदरवाइज जब इसकी रिपेयरिंग वगैरह करना होगा तो दिक्कत होगी। इसलिए इसके अंदर दोनों, इसका जो वाई शेप का दोनों भुजा है उसके अंदर जो है दोनों आर्म्स है इसके, उसमें लिफ्ट भी लगेंगे।
ठीक है। और ये ब्रिज जो है एक तरह से जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड है इस ब्रिज का, और बहुत स्पेशल तरीके से डिज़ाइन किया गया है, ठीक है। और ये एकदम अपने लास्ट कंप्लीशन के एकदम लास्ट स्टेप में है, लास्ट चरण में है, ठीक है, कंप्लीट ही होने वाला है। उसके बाद जैसे ही डेक स्लैब की पूरी कंक्रीटिंग हो जाएगी फिर इस पर रेलवे ट्रैक बिछने का काम हो जाएगा। देखिए जो आगे आपको रेड कलर का थोड़ा सा इसमें आगे दिख रहा है वो रेनफोर्समेंट हुआ, वही लास्ट बचा हुआ है जिसका, ठीक है, जिसकी कंक्रीट होने वाली है। इसके आसपास का जो नेचर है देखने में बहुत ही सुंदर है और बहुत ही प्यारा लगता है, ग्रीन कलर का एकदम, ठीक है। और बहुत ही स्पेशल तरीके से इसको बनाया भी गया है। इसकी डिज़ाइन वगैरह में फॉरेन जो कंसल्टेंट वगैरह हैं उनका हेल्प लिया गया है, ठीक है। तो अगला मैं एक वीडियो इस ब्रिज पे, इस प्रोजेक्ट पे और इस ब्रिज पे एक और लाने वाला हूँ, और उसमें बाकायदे मैं जो है पीपीटी के द्वारा सारा जो इसका डेटा है और क्यों इस ब्रिज का डिज़ाइन किया गया है, क्यों चिनाब ब्रिज नहीं बना, ये सब डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखिए और एंजॉय करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, ठीक है गाइस। और बहुत सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश किया हूँ। और okay, thank you for watching this video.